दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LONGTERMSHARESLTS में स्वागत है। आज हम HP Adhesives Limited company के बारे में बात कर रहे हैं। HP Adhesive अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा किसी से कंपेयर नहीं किया जा सकता, क्योंकि बहुत बड़ी एक कंपनी है पिडिलाइट इंडस्ट्रीज़, और पिडिलाइट के जो प्रोडक्ट्स हैं तो उनकी बहुत एक लंबी रेंज है। लेकिन अगर देखा जाए जो HP Adhesive है तो कहीं ना कहीं कुछ प्रोडक्ट सिमिलर बनाती है, लेकिन बहुत ही छोटी कंपनी है HP Adhesive Pidilite के मुकाबले। तो इस तरीके से इस कंपनी से तुलना बिल्कुल भी नहीं की जा सकती। तो कभी ना कभी देखा जाए तो पिडिलाइट भी एक ज़माने में बहुत छोटी कंपनी हुआ करती थी, क्योंकि आप देखेंगे करीब 20 वर्षों में करीब 20 वर्षों में पिडिलाइट ने बहुत भयानक रिटर्न बना के दिए हैं जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती। इसी तरीके से अगर हम नज़र डालते हैं जिस प्रकार से एडहेसिव का बाज़ार है, मार्केट है, तो HP Adhesive newly listed company है, तो इसके बारे में हम बारीकी से चर्चा करेंगे, तो आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक ये वीडियो सुनें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बिजनेस के बारे में चर्चा करेंगे, फिर बाकी सारी चीज़ें देखेंगे। कंपनी जो बनाती है, मैन्युफैक्चर करती है wide range of consumer adhesives, sealants, PVC, CPVC and UPVC solvent cement, synthetic rubber adhesive, PVA adhesives, silicone sealant, acrylic sealant, gasket shellac, other sealants आ जाते हैं and PVC pipes, lubricants. Apart from the above products, the company also sells ancillary products like ball valves, thread seals and other tapes and FRP products for drainage and architectural solutions. तो मुख्यतः solvent cement, silicone sealants, contact adhesive, white glue, PVA, drainage solutions, plumbing accessories, यानी कि अगर कंस्ट्रक्शन के कामों में या फिर जो है कुछ कंज्यूमर प्रोडक्ट्स जो डायरेक्ट खरीद के अपने घर में जो है सारा काम काज करते हैं, इंटीरियर के कामों में इस्तेमाल होते हैं। तो मेनली जो इंडस्ट्रीज़ हो गई, जैसे कि आप देखेंगे प्लम्बिंग के कार्यों में, सैनिटरी कार्यों में, drainage, water distribution, general purpose building construction, इन सब कामों में इनके प्रोडक्ट्स इस्तेमाल होते हैं। कंपनी ने बताया था एक्सपेंशन के बारे में, तो इनका करीब 25 करोड़ से ज़्यादा का जो है यहाँ पे एक्सपेंशन का बजट रखा था, जो कि कैपेसिटी इंक्रीज करना चाह रहे हैं। The company has propose an expansion of its manufacturing facility for 25 crore. Post expansion the combined installed production capacity from the existing facility and the additional unit is propose to be increased 8265 KLPA of solvent cement and 11,908 MTPA of other adhesives and sealants by end of fiscal year 2024। तो 2024 तक का इनका लक्ष्य है कैपेसिटी अपना बढ़ाने का। अंतर्राष्ट्रीय बाजार अगर देखते हैं तो इनकी प्रेजेंस है, जैसे कि यूएई हो गया, बहरीन हो गया, Kuwait, Oman, Saudi Arabia, UK, Greece, Nepal, Nigeria, Uganda, Angola etcetera.
तो करीब एक्सपोर्ट से यहाँ पे 2021 के वित्त वर्ष तक 17 परसेंट का जो है रेवेन्यू आता है। अब अगर इंडिया में देखते हैं तो 23 परसेंट नॉर्थ इंडिया से आता है, 23 परसेंट साउथ इंडिया से और ईस्ट इंडिया से आता है 8 परसेंट, बाकी वेस्ट 36 परसेंट, यानी कि पूरे भारतवर्ष में इनकी अच्छी खासी प्रेजेंस है। प्रोडक्ट रेवेन्यू ब्रेकअप अगर देखते हैं 2022 तक के आंकड़ों में तो 59 सॉल्वेंट सीमेंट से, 14 परसेंट बॉल वॉल्व से, टेप से, 13 परसेंट सिलिकॉन सीलेंट से और बाकी S R adhesive and P V A से 8 परसेंट, बाकी 6 परसेंट अदर प्रोडक्ट्स से। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की बात करें, 4 depot situated Delhi, Calcutta, Bengaluru, Indore, catering to more than 1100 distributors. They have more than 30 international distributors in 20 plus countries. जो इनके कुछ प्रोडक्ट्स के ब्रांड नेम है जैसे कि strong weld, HP, strong seal and strong fix. अब यहाँ पे देखते हैं एचपी एडहेसिव का जो स्टॉक प्राइस आज की डेट में करीब 3 मार्च को जब वीडियो बन रहा है दोपहर में तो तीन सौ इक्कीस रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा। हालांकि आज इसमें बढ़त देखी जा रही है तीन दशमलव एक तीन प्रतिशत। लेकिन आप देखेंगे जो 52 वीक हाई है वो तो 475 है, लेकिन लाइफ टाइम हाई आप देखेंगे तो वो है 505 रुपया। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है। लो दिखाई दे रहा है 309 का, यानी कि लो इतना बना चुका है और अपने लो के पास ये ट्रेड कर रहा है। एक वर्ष में रिटर्न वाइज देखते हैं तो साढ़े पंद्रह परसेंट का नुकसान, छः महीने पहले अगर किसी ने निवेश किया तो उनको करीब 30% के आसपास का लॉस हो रहा है। कंपनी की जो मार्केट कैपिटल है पाँच सौ बहत्तर करोड़, एक बहुत छोटी कंपनी आप कह सकते हैं, माइक्रो कैप कंपनी है और 10 की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है। 27 दिसंबर 2021 को इसकी लिस्टिंग हुई थी, यानी दिसंबर 2022 चला गया है, एक साल से ज़्यादा हो चुके हैं। आईपीओ प्राइस था इसका दो सौ पचहत्तर, दो सौ चौहत्तर, तो आईपीओ प्राइस से करीब देखा जाए तो थोड़ी दूरी रह गई है, सवा तीन सौ के आसपास ट्रेड हो रहा है और दो सौ पचहत्तर इसका आईपीओ प्राइस था और हाई बना चुका है 505। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो अभी आईपीओ प्राइस के आसपास है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखते हैं 65 का है, जबकि आप देखेंगे जो पीडीलाइट जैसी कंपनी है उनका आ, करीब कुछ कम नहीं तो 100 के आसपास प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे वो ट्रेड हो रही हैं। इस कंपनी की जो प्राइस टू बुक वैल्यू है 4.17 है और डिलीवरी इसकी 23% दिखाई दे रही है। कंपनी का आरओसी है 10%, आरओई है इसका 8%। कुछ अगर हम वर्ष के देखते हैं आंकड़े, जैसे 2020, 21 और 22 में जो टोटल रेवेन्यू रहा तो 85 करोड़, फिर अगले वर्ष बढ़ के हो गया 21 में 118 करोड़, 2022 में 165 करोड़ और अभी जो ट्रेलिंग 12 मंथ में दिखाई दे रहा है 226 करोड़। यानी कि कोविड के दरमियान भी यहाँ पे कुछ ऐसा खास फर्क नहीं दिख रहा, बल्कि रेवेन्यू में बढ़ोतरी ही दिख रही है। देखिए तो इस तरीके से सेल्स ग्रोथ अगर हम देखते हैं तो हमें ठीक लग रही है, 85 करोड़, फिर 118 करोड़, फिर एक सौ पैंसठ करोड़, तो कंसिस्टेंट यहाँ पे जो है ग्रोथ है। लेकिन चूंकि ऐसे प्रोडक्ट्स हैं कि आप देखेंगे कि इनका जो रॉ मटेरियल है करीब 20% रॉ मटेरियल बाहर से आयात करते हैं, बाकी जो भी इंडिया से इनको मिल जाता है 80% के आसपास। तो आप देखेंगे कि थोड़ा सा भी अगर आप आयात करते हैं और उसमें रॉ मटेरियल में कभी बढ़ोतरी हुई प्राइस में, तो इस वजह से यहाँ पे थोड़ा सा मार्जिन पे भी यहाँ पे दबाव देखा जा सकता है। इसलिए अगर आप देखेंगे 5% था ओपीएम, करीब 2020 में 10 परसेंट, अगर देखें 10 परसेंट, फिर 7 परसेंट, फिर 6 परसेंट दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से बहुत अनबैलेंस्ड है, सेटल्ड नहीं है। बट देखिए यहाँ पे 2020 में जहाँ 5 करोड़ का लॉस था और 2021 में देखते हैं 10 करोड़ और 2022 में देखते हैं 6 करोड़ रह गया। वहीं पे अगर हम क्वार्टर दर क्वार्टर देखते हैं तो आप देखिए सेल्स में दिसंबर के क्वार्टर में जो सेल्स रही 55 करोड़ से ज़्यादा की रही, जबकि पिछले क्वार्टर में थी अट्ठावन करोड़, तो उससे कम हुई है। हालांकि पिछले वर्ष के क्वार्टर से सेल्स बढ़ी है, 43 करोड़ छियासठ लाख की थी तो उससे बढ़ के आया 55 करोड़ 17 लाख। इस तरीके से जो खर्चे रहे तो खर्चों में काफ़ी कंट्रोल रहा। आप देखिए कि 55 करोड़ की सेल्स में करीब इनके जो एक्सपेंसेस रहे वो रहे 49 करोड़ के, और सितंबर में थे जबकि अट्ठावन करोड़ में करीब चौवन करोड़ के आसपास। तो इस तरीके से जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया पाँच करोड़ उनहत्तर सत्तर लाख और पिछले क्वार्टर में था चार करोड़ तेईस लाख, उससे बढ़ के आया है। तो सेल्स भले ही डाउन हुई है लेकिन मार्जिन वगैरह में अगर आप देखेंगे तो उतना दबाव नहीं है, मेंटेन कर लिया है। और इस तरीके से नेट प्रॉफिट देखते हैं सब कुछ टैक्स वैक्स देने के बाद तो तीन करोड़ दस लाख का निकल के आ रहा है। पिछले क्वार्टर में था दो करोड़ इक्यावन लाख, ढाई करोड़ के आसपास, और पिछले वर्ष के क्वार्टर में था सवा दो करोड़, तो उससे बढ़ के आया है क्वार्टर दर क्वार्टर साल के और पिछले क्वार्टर से भी। तो अर्निंग पर शेयर अगर क्वार्टर दर क्वार्टर देखते हैं तो बढ़ा हुआ है, एक रुपये उनहत्तर पैसे हो चुके हैं। तो फाइनेंशियल्स अगर देखते हैं कुछ कई क्वार्टर्स में देखिए जून वाला अगर छोड़ दिया जाए, जून में इन्होंने लॉस दिखाया हुआ है, उसका कारण ये है कि जून तो 2021 काफ़ी प्रभावित रहा, दूसरा कोविड वेव था। अब यहाँ पे शेयर होल्डिंग में देखते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे कि एज इट इज़ होल्डिंग है प्रमोटर्स के पास 71.35%, तो इसमें किसी प्रकार की कोई चिंता वाली बात नहीं है। हाँ, रही बात इसमें एफ I I's जो थे, आप देखेंगे यहाँ पे एफ I I's 5.43% से 5.1%, फिर घटते ही गए, फिर अभी दिसंबर तक के आंकड़ों में सीधे गायब ही हो गए समझिए। तो इस वजह से इसमें बहुत भारी गिरावट देखने को मिली है। विदेशी निवेशकों ने काफ़ी अच्छा खासा पैसा इसमें से निकाला है और यही कारण रहा कि स्टॉक प्राइस बहुत ज़्यादा गिर गया है। लेकिन थोड़ी सी मामूली से जो है बढ़त देखी जा रही है डी I Is की तरफ से, तो वो मामूली से आए हैं पॉइंट फाइव सेवन परसेंट। उसके पश्चात जो रिटेल छोटे बड़े हर प्रकार की जो पार्टियां हैं वो अच्छा खासा इसमें बने हुए हैं, 27.58% है जो कि बढ़े हैं क्वार्टर दर क्वार्टर दिसंबर तक के आंकड़ों में। लेकिन प्रोडक्ट पोर्टफोलियो अगर देखें तो काफ़ी इनका अच्छा है, जिस प्रकार से एक्सपेंशन वगैरह कर रहे हैं। अब इस कंपनी का देखिए कोई भी स्टॉक हो, ज़रूरी नहीं कि मैं उसमें बाई या सेल की सलाह दूं। कुछ कंपनियां होती हैं बहुत छोटी होती हैं और हम अंदाज़ा इस बात का बिल्कुल भी नहीं लगा सकते कि कौन सी कंपनी कितने समय में कितना ग्रोथ कर सकती है, कौन सा उसका प्रोडक्ट कोई हिट हो जाए, कोई फेविकॉल जैसा प्रोडक्ट जो है लोगों की ज़ुबान पे बैठ जाए, है ना। तो इस तरीके से अगर इनका भी कोई प्रोडक्ट या कोई ऐसा पदार्थ जो एडहेसिव से रिलेटेड है मार्केट में बहुत तेज़ी से बिकने लगा या फिर इनके सारे प्रोडक्ट्स बिकने लगे, काफ़ी अच्छी खासी डिमांड होने लगी। और ये जो चीज़ें हैं हर घर की ज़रूरत है, जो भी सॉल्वेंट सीमेंट्स या जो भी इनके एडहेसिव्स हैं, केमिकल एडहेसिव, तो कहीं ना कहीं रेगुलर जो है यूज़ में आते रहते हैं। कुछ ना कुछ जो है ख़राब होता रहता है, फ्लोरिंग का, घर का, टॉयलेट का, बाथरूम का, किचन का, उन सब में जो है इस्तेमाल होते हैं। तो मुझे लगता है कि ये सेक्टर चलता रहेगा। जिस प्रकार से पिडिलाइट ने बढ़िया रिटर्न बना के दिए हैं एक लंबी अवधि में, तो पिडिलाइट जैसा तो नहीं, क्योंकि उसने अगर देखा जाए तो बहुत भयानक रिटर्न बना के दिए हैं 15-20 सालों में। लेकिन अगर ये कंपनी भी इसी तरीके से अपने आप को इम्प्रूव करती गई और प्रोडक्ट्स पोर्टफोलियो बढ़ाती गई तो नो डाउट एटलीस्ट एक मल्टी बैगर रिटर्न यहाँ पे प्राप्त होने की गुंजाइश या आप अपेक्षा कर सकते हैं। तो इसमें मेरी कोई राय नहीं दोस्तों, बहुत छोटी कंपनी है, बस आपके समक्ष मैंने स्टडी के माध्यम से रखा। कई लोगों को इसमें जो है क्वेश्चन भी आए थे कि इस कंपनी के बारे में बताया जाए। तो ओवरऑल कंपनी तो कोई बुरी नहीं है, बस आपको सही प्राइस पे मिल जाए। तो गिरावट का जो दौर चल रहा है, मुझे लगता है कि ये अब देखते हैं कब तक चलता है। अभी तो फ़िलहाल आजकल तेज़ी है। तो अभी जो वर्तमान वैल्यूएशन है तो इस सेक्टर के हिसाब से देखा जाए तो ठीक ही लग रहा है, परंतु छोटी कंपनी होने की वजह से, जैसे कि आपने देखा कि भयानक गिरावट इसमें आई, उसका कारण क्या था कि जब बड़ी पार्टियां निकलने लगती हैं या कोई एच एन आई कैटेगरी का अपना माल बेचता है, तो काफ़ी तेज़ी से गिरावट आ जाती है, तो, तो वो थोड़ा सा एक रिस्क रहता है ऐसी कंपनियों में अपर और लोअर सर्किट लगने के। आपको ये कंपनी कैसी लगती है, कुछ कहना चाहते हो तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में रखें। Thank you for watching this video friends.